जितने भी भाइ, बैन माता पिता समाल लोग हमें लाइब शुन रहे हैं देख रहे हैं उन सबको मेरा नमस्कार हाद जोड कर नमस्कार और क्योंकि उन्हों ने ऐसी कंपनी को जोइन के है जहाँ सिरफ संस्कार सिखाय जाते जहां पर गदारी नहीं शिखाए जाती मकारी नहीं शिखाए जाती जहां इमानदारी शिखाए जाती है और S.L.P.S. में जो भी फाइटर काम करता है उसको मैं सल्यूट करता हूं कि वह इमानदार है तो S.L.P.S. में ठिक हैगा और बेमान है तो बाहर चला जाएगा आज भी जहां हम सोच रहे थे अगली साथ साथ जार लोग बैटाएंगे अरे डेड़ लाग लोग बैटे हैं दुनिया वालो आके खोल कर देख लो डेड़ लाग लोग बैटे हैं मैं गर्व से कह सकता हूँ कि S.L.P.S का हर एक फाइटर हर एक फाइटर इमानदार है जाबाज है सच्चा है शूर वीर है और मेरा एक दिल है कितनी बार जीतोगे बार बार जीत लेते हो और बार बार में नतमस्तक हो जाता हूँ छे साल यहां तक पहुँचने का जो सफर है इसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है आप सब का एक-एक freshers का योगदान है हर उस वेक्ति का योगदान है जो S.L.P.S. को जानता है जो हमारे बारे में negative बात करता है उसका भी योगदान है कम से का मुआरी कमपनी का नाम तो बताता है किसी को और उस योगदान का सबसे बड़ा शिरे जाता है हमारी कमपनी के operation director मिस्टर माम चंग जी को जो हमारे पीछे मजबूत स्थम की तरह खड़े रहते हैं अनिल कुरी जी को जो market में जा जाके लोगों को train करते हैं और कमपनी के first ambassador मिस्टर मैपाल सिंग जी को जिनोंने इंडिया में नहीं world record बना इतने कम समय में इतनी achievement लेके स्थारे black diamond, blue diamond, diamond, star sapphire, sapphire, ruby, topaz, emerald, platinum, gold, silver, bronze हर एक वो व्यक्ति जो S.L.P.S. को जानता है यहां तक पहुचाने में उन्स सब का योगदान है दोस्तों उन्स सब का योगदान छे साल बेमिसाल कर दिया तुमने कमाल मच गया डारेक्ट सेलिंग में धमाल लोगों के हाथ में पकड़ा दिया आसू पोचने के लिए रुमाल मैं सीधी बात बता हूँ मैं तो टेक्निकली बड़ा फेलियर आदमी हूँ बस वो तो मेरे जोस जोस में दूसरी साल का शो चल रहा था ताल को टरह में बागी आवाज अंदर से मैंने बोल दिया एक दिन ऐसा होगा पिक्चर होल बुक होंगे हजार होटल बुक होंगे दि इसलिए कहता हूँ सची नियत से नेक नियत से इमांदारी से सच्चाई से बिना लोगों को ठगे बिना बेवकूप बनाए अगर यहां से कोई अवाज दी जाएगी तो वहाँ पर उसकी सुनवाई ज़रूर होगे हंट्रेट पर्मात्मा वो सारी चीजे करता है मैंने खूप समझाया लोगों को रोजगार डरेक्स सेलिग में मिलता है बोला रहने तो डरेक्स सेलिंग बीवारा आ dentro को समझाया आर्यवेध में मिलता है ठीक हूजाएगा अब करोना बाबाने समझाय तो समझा गिया कि अब करोना बाबा बोला कि अर्वेधी उस्कोड़ों तो करोन से पचोगे और फिरोजगार को बोला डार्यक् सेलिंग करोगे तो सपने करोंगे कभि रोजगाओ ढूंडने की जोड़त नहीं पड़े दोस्तों बहुत ग्रोथ आई ये डारेक सेलिंग इंडस्ट्री में पिछले 6 मेने में मैं यह नहीं कहता हमारी कंपनी में तकरीबन लोग जानने लगें समझने लगें अब यह प्रोफेशनल्स लोग आ रहे हैं तो यह ट्रेंड आ गया है लोग समझने लगें आप लोग भी समझो कि यह इंडस्ट्री बहुत बड़ी होने वाली है यह वह इंडस्ट्री जिसने इस पैनेडमिक माहोल में वह करके दिखाया जाबर लोग एक एक रुपे के मोताज हो गयते डारेक सेलिंग वाले रुपे उड़ा रहे थे लोग एक एक रुपे कमाने की सोच रहे थे ढstem डरेक सेलिंग वाले कर रहे थे लोग आ गाड़िया बाएफ हो वाले घाड़ियां यह डारेक सेलिंग की तागत मैं यह कि यह कहना चाहूंगा यह जो हुए न जब एक बैटसने बैटिन्ग करता है तो जब तक चखक्का नहीं लगता तब तक ही डरता है एक रन दो रन तीन रन ले लेके धीरे-धीरे टाइम निकालता है पर एक बार छक्का लग जाता है तो दिल खुल जाता है अब तैयार हो जाओ छक्के पे छक्के अट्थे पे अट्थे दस्थे बारे पर बारे लगेंगे यहां तक पहुचना मुश्किल था, इससे आगे पहुचना असान है, कुमार विस्वाजी मेरे कान में बोले, तेरी कंपनी की पोटेंशल मुझे एक लाग क्रोड की लग रही है, एक ऐसे प्रतिष्टित बक्ती को लगी, आज वो मेरे लिए बहुत बड़ा कॉंप्लिमेंट दोस्तों, कल क्या होगा, क्या नहीं होगा, पर मैं ऐसे लोगों से बुलवाना चाहता हूँ, जो ऐसी प्रतिष्टा रखते हैं, कि डारेक्ट सेलिंग करने वाले भी एक लाग क्रोड की कंपनी बन सकती है, और उसमें काम करने वाले सो सो कोड़, हजार हजार क्रोड के ली का रहने हम स्टेज के माहत्व सी मैं सारे बता सकता कुंकि फइलियर Señor को ने ने डारेक्षuseं को और को है जिसको रियल जरुधे जो रह से नीज तैों को ने जिसको नीड है जिसके परिवार में जरुधे जिसके सपने जीस समझ में आता है पर एक गरीब किसान का बेटा आके यहां फेल हो जाए समझ में नहीं आता क्योंकि उसके पास दुनिया में दूसरा कोई रास्ता नहीं कामियाब होने का एक रास्ता जो प्रमपिता प्रमात्मा ने बनाया था वो उसको मिला और वो अपनी बेवकूफियों के कारण या अपनी ना समझी के कारण या फेल हो जाता है दोस्तों और यह जब फेलियर आता है ना यह दिल पे लगता है क्योंकि मुझे पता है कि हमें और आपको हम मिडिल क्लास लोगे इस इंडरस्टी के सिवा हमारी पैचान हमारा सम्मान हमारा मान हमें पैसा कोई नहीं कम वा सकता चरव एक बात कहना चाहूंगा मेरे दोस्त बहुत मुश्किल से मिलती है यह इंडरस्टी बहुत किस्मत वालों को मिलती है इंडरस्टी हम कोई B-TEC, M-TEC, IPS, IS इस नहीं है मेरे भाई, हम मिडल क्लास लोग है लोगर मिडल क्लास लोग है गरीबों के बच्चे हम हमने सबर साइकल पे जिया है हमने नॉर्मल स्कूल में पढ़ाई की हमने नॉर्मल जिंद की जिये अगर हमें यह धंडा मिल गया तो पीछे मत हटना डटे रहना मैदान मत छोड़ना चार साल अपने अपलाईन का हाथ पकड़ लेना सोटकट में बताता हूँ जो सीखाता है सीखना जो समझाता है समझना खुद को जीरो समझना अपलाईन को हीरो समझना मैं लिक के दे सकता हूँ जिस करीब आद मिने हाथ, ऐसलिए पेसके हाथ में दिया, उसको अमीर ना बना दिया, तो ऐसलिए बाप की उलाद नहीं रिकोर्ड करो रिकोर्ड, वर्ड की लंबर वर कंपनी ना बना दी, वर्ड की लंबर वन, वर्ड की लंबर वन, अपने बाप की लंबर वन, अपने बाप की लंबर वन, वर्ड की लंबर वन, वर्ड की लंबर वन, वर्ड की लंबर वन, वर्ड की लंबर वन कंपनी प्शागा एगया जमाण से कडवाऊं। Kom लेंकिन ही लगा यह से, कभी नहीं सोचा, किसी का नुक्सान कर दूँ। प्रोडेट का रेट फाल तुम्हें बढ़ा दूँ। प्ल्कान में कुछ चेंज कर दूं। लोगों का खा जाओं। छाधते किसे डे सकता हूं और चाहराइल सकता हुआ तonda किया कर सब्सक्राइब अभी पहला चैक नहीं आता था विनके बेना चाहिए आधिने आ Нач्योने उसका शुरूारा हाथ कमाने के लिए लेकिन लोगों ने मेरा सोच मेरा दिमाग जो सोच ता ता व सब्सक्राइब कर दिया कि लोगों ने का सजीब सर तुम पैसा कमाने के लिए नहीं तुम तो लोगों के कमाने के लिप ले ले लो